हेलो दोस्तों, अगर आप vodafone और Idea नेटवर्क के यूज़र हैं, अगर आप network problem फेस कर रहे हैं तो दोस्तों ये खबर आपके लिए है। मैं आपको बता दूं कि Idea और vodafone साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। उनकी जो शेयर मार्केट है, शेयर मार्केट में जो शेयर वैल्यू है वो बहुत ही ज़ोरों से, बहुत ही तेज़ी से गिर रही है। गिरने की वजह से, इसी कारण से ही उनके जो कस्टमर्स है vodafone और Idea are reporting network failure and internet issue from the various places. जी हाँ दोस्तों, Vodafone Idea is reportedly the most vulnerable company in India in the telecom sector right now. The Supreme Court of India has dismissed the plea made by the company to provide a flexible payment schedule. Now customers of Vodafone Idea are reporting network failure and internet issue from various places continuously and continuously. आइए दोस्तों, मैं इस खबर को आपको डिटेल में बता दूं आखिर हुआ क्या है। जी हाँ दोस्तों, शेयर मार्केट में इनकी वैल्यू गिर चुकी है, जिस वजह से हम अपना जो Idea और vodafone को अच्छे से संभाल नहीं पा रहे हैं। Vodafone Idea is reportedly the most vulnerable company बन चुकी है। The Supreme Court has said asked said asked the firms to pay their AGR और department of telecommunication may amount to contempt of the court. Now customers of Vodafone Idea are reporting network failure and internet issues from the various places. जैसे आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, वैसे देश के बहुत सारे कोनों से लोग, कोने कोने में लोग Idea और vodafone के नेटवर्क को, नेटवर्क के प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। तो दोस्तों पता नहीं अब क्या, क्या अब इसके साथ भी वही होगा जो एयरसेल के साथ हुआ था। ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग इस पर निर्भर कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी नौकरियां हैं इसमें, बहुत सारे यूज़र्स हैं इसके। अगर ये करती हैं तो लगभग इन्हें एक इन्फॉर्मेशन तो देना ही चाहिए, लगभग एक हफ्ते एक महीने का गाइडलाइंस जारी करना चाहिए ताकि हम लोग नंबर को पोर्टल कर सकें। दोस्तों बता नहीं सकते हैं क्या ये एयरसेल की तरह ध्वस्त हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा या फिर चलेगा, कुछ बता नहीं सकते हैं क्योंकि ये जैसे प्रॉब्लम दे रहा है हमें Idea, और Idea ऐसा नेटवर्क, गंदा नेटवर्क हमें दे रहा है कि हम कुछ बोल नहीं पा रहे हैं। मुझे तो खुद आज लग रहा था कि मुझे आज चेंज करना पड़ेगा अपना नेटवर्क, पर जैसे ही मैं ये न्यूज़ देखता हूँ तो मुझे मालूम पड़ता है कि रीज़न कुछ और ही है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस खबर को समझ चुके हैं तो इस खबर को अपने फ्रेंड लोग के साथ भी शेयर कर दीजिए, अपने भाइयों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी समझ सके कि आखिर Idea और vodafone के साथ प्रॉब्लम क्या है जो उन्हें network problem फेस करना पड़ रहा है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को। Jai hind.